दोस्तों नमस्कार, मैं Utkarsh Dwivedi स्वागत करता हूं आपका lets crack UP exams में। सामान्य अध्ययन के इस डेली आठ बजे के कोर्स में हम विज्ञान प्रौद्योगिकी का एमसीक्यू देख रहे थे, तो आज उसका सातवां भाग है और हमारा प्रयास है कि एमसीक्यू के माध्यम से और कॉन्सेप्चुअल वीडियोस के माध्यम से एक संपूर्ण आपको कोर्स प्रदान किया जाए इस आठ बजे के कोर्स में। और दूसरी बात है कि जो सुबह वाला वीडियो है करंट अफेयर्स और अन्य जानकारियों के लिए अच्छा है ही, वो आप देख ही रहे हैं। विज्ञान प्रौद्योगिकी का यह भाग जो है विज्ञान और प्रौद्योगिकी के प्रश्नों को समाहित करते हुए उनके कॉन्सेप्ट जो कि परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हैं वो बताते हुए चलेगा और आपकी जानकारी में अभिवृद्धि करेगा, ताकि आपकी परीक्षा में किसी भी प्रकार का प्रश्न पूछा जाए आप उसको हल करने में सक्षम हो सके। अब lets crack UP exams को आप अवश्य Subscribe कर लें, क्योंकि यूपी एग्जाम से जुड़ी सारी परीक्षाएं, सभी कोर्सेज एक ही प्लेटफॉर्म पे आपको मौजूद मिलेंगे और इससे अच्छा क्या चाहिए अब आपको दोस्तों। बहुत जल्द स्टूडियो भी आ जाएगा, लाइव क्लासेस भी चलने लगेंगे। अभी लॉकडाउन की वजह से इक्विपमेंट्स नहीं हमारे पास, इसलिए रिकॉर्डेड वीडियो ही मैं आपको दे रहा हूँ। कोई अगर कंफ्यूजन हो, doubts हो क्वेश्चंस के दौरान तो आप अवश्य पूछिए, नेक्स्ट वीडियो में उसको क्लियर किया जाएगा। अब यहाँ पर प्रश्न है निम्नलिखित कथनों पर विचार, कथन कारण है और चार ऑप्शन आपको दिए हैं। इस तरह के सवाल बहुत आते हैं, तो गंभीर चिंतन और गंभीर आपको अगर कॉन्सेप्ट की सही जानकारी है तभी ये प्रश्न आप सॉल्व करिए, क्योंकि अक्सर आपका गलत हो जाता है अगर आप कॉन्सेप्ट नहीं सही से पकड़े हैं तो। यहाँ पे दिया है कि 800 डिग्री सेल्सियस से ऊंचे ताप पूर्ण विकिरण उत्तापमापी से मापे जाते हैं। दूसरा है कि 800 डिग्री सेल्सियस से कम की वस्तुएं उष्मीय विकिरण उत्सर्जित नहीं करती हैं। तो ये कथन दिया है, ये कारण दिया है। आपको मैं बता दूं कि ऊष्मा का जो संचरण होता है उसके तीन तरीके होते हैं, चालन, संवहन और तीसरा है विकिरण। ये चालन विधि क्या होती है दोस्तों, जैसे उदाहरण के द्वारा मैं बताना चाहता हूं। किसी लोहे को आप, कोई लोहे की छड़ है उसको आप किनारे पर गर्म करें, किसी भी चीज से जलाएं उसको, तो कुछ देर में क्या होता है कि छड़ का जो अंतिम सिरा है जहां पर आप पकड़े रहते हो उसको, वो भी गर्म हो जाता है। ऐसा चालन के कारण होता है। इसमें क्या होता है कि यहाँ पे जो स्थित अणु होता है वो गर्म होता है, वो अपने बगल वाले अणु को गर्म कर देता है, फिर वो बगल वाला अणु इस अणु को गर्म, गर्म कर देगा। ये गर्मी पहुंचते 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 यहाँ पहुंच जाती है। इसको चालन विधि, चल करके पहुंचना। और संवहन मतलब बह करके पहुंचना। संवहन मतलब इस तरह से समझेंगे तो ज़्यादा सरलता समझ में आएगा। संवहन मतलब बह करके। जैसे एक बर्तन में आप पानी उबाल रहे हो, यहाँ पर हीटर है, ठीक है, उसको गर्म कर रहे हैं, ये बर्तन गर्म हो रहा है और इसके अंदर जो जल है ये गर्म होकर इसमें गतिज ऊर्जा में इसकी वृद्धि हो रही है और ये बह करके कई धाराएं बना दे रहा है और ऊपर की धाराओं को गर्म करता चला जा रहा है। इसको क्या कहेंगे? संवहन करंट्स या संवहन के द्वारा ऊष्मा का उत्सर्जन। तो कुछ देर में क्या होगा कि जल की सतह से शुरू होकर के पूरा जल जो है गर्म हो जाएगा। इसको हम संवहन विधि कहते हैं। भूगोल में जब आप पढ़ते हैं तो एक अभिवहन विधि हो जाता है। संवहन मतलब जो ऊर्ध्वाधर दिशा में संचलन होता है ऊष्मा का, उसको संवहन कहेंगे, और जो क्षैतिज दिशा में संवहन होगा अर्थात इस तरफ से इस तरफ जो करंट बहेगी उसको क्या कहेंगे? अभिवहन कहेंगे। हालांकि वो भूगोल का टॉपिक है, हमने बताया भी आपको इसके बारे में। और ये तीसरी जो विधि है ऊष्मा के संचरण की वो है विकिरण। विकिरण में किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। जैसे आपने देखा दो माध्यम की आवश्यकता थी यहाँ पे, लेकिन विकिरण में किसी माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। जैसे सूर्य है, वो विकिरण द्वारा, ये निर्वात से भी इसकी जो है ऊष्मा संचरित होती है। तो बहुत ज़्यादा जो ऊष्मा वाले स्रोत होते हैं, जैसे 800 डिग्री सेल्सियस से ऊंचे ताप स्रोत जो होते हैं, वो विकिरण उत्सर्जित करते हैं। वो विकिरण के माध्यम से ऊष्मा का संचरण वहां से होता है, इसीलिए उनको पूर्ण विकिरण उत्तापमापी से मापा जाता है। तो इसका कारण भी सही है, कथन भी सही है, और कारण कथन की उचित व्याख्या करता है। इसका उत्तर हो जाएगा ए। अब यहां पर प्रश्न है, निम्नलिखित वैज्ञानिकों में नोबेल पुरस्कार विजेता नहीं है। तो हर हर गोविंद खुराना तो हैं ही, इनको मिला हुआ है उन्नीस सौ अड़सठ ईस्वी में चिकित्सा के क्षेत्र में इनको नोबेल मिल चुका है। एस चंद्रशेखर, चंद्रशेखर सीमा जिन्होंने बताई थी, तो इनको उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में भौतिकी के क्षेत्र में मिल चुका है। फिर अमर्त्य सेन, देखिए अमर्त्य सेन ये वैज्ञानिक नहीं है, ये अर्थशास्त्री हैं, लेकिन अर्थशास्त्र में सामाजिक विज्ञान में आ जाता है। तो अगर ऐसा प्रश्न आए और कंफ्यूजन वाला कोई प्रश्न ऑप्शन न रहे, जैसे यहाँ पर किसी अन्य वैज्ञानिक का नाम दे दिया जाता जिनको पुरस्कार मिला हुआ है, तो आप यहाँ पर अमर्त्य सेन को लगा देते, आपका ये दावा हो जाता है कि अमर्त्य सेन वैज्ञानिक नहीं अर्थशास्त्री हैं। लेकिन यहाँ पर आपको पता है कि इनको तो मिला ही नहीं है नोबेल, तो इसका जो अप्रोप्रिएट आंसर हो जाएगा जगदीश चंद्र बसु हो जाएगा। भले ही ये वैज्ञानिक थे, अमर्त्य सेन अर्थशास्त्री हैं, लेकिन अमर्त्य सेन जो है सामाजिक विज्ञानी तो हैं ही, तो एक प्रकार के वैज्ञानिक ये भी कहे जाएंगे। तो जगदीश चंद्र बसु इनको ही नहीं मिला है, बाकी सबको मिला हुआ है।
अब यहाँ पर दिया है शीतकाल में पेंडुलम घड़ी की गति पर प्रभाव पड़ता है। यहाँ से देखिए पेंडुलम घड़ी की गति पर प्रभाव पड़ता है, गति बढ़ जाती है, गति धीमी हो जाती है, कोई प्रभाव नहीं पड़ता, गति शून्य हो जाती है। एक बात मैं आपको बता दूं कि अपने ऊपर ही लागू करिए कि ठंडी और गर्मी के प्रति आपका क्या आचरण होता है। गर्मी में आप ज़्यादा फैलने की सोचते हैं, ज़्यादा जो है विस्तार करने की सोचते हैं बॉडी, और ठंडी में आपको सिकुड़न होती है। यही बात धातु के साथ है, ठीक है। यहाँ पर क्या होता है कि ठंडी में वस्तुएं सिकुड़ती हैं, लंबाई इनकी छोटी होती है, छोटी हो जाती है, और गर्मी में इनकी लंबाई बढ़ जाती है विस्तारण के कारण। तो जब गर्मी में बढ़ेगी लंबाई, अब आपको बता दूं कि एल जो है लंबाई जब घटेगी, जितना ज़्यादा लंबाई कम होगी उतनी तेज पेंडुलम की गति होगी। कभी भी ऐसा प्रश्न आएगा तो आप अवश्य इस चीज़ को अप्लाई करिएगा कि लंबाई बढ़ रही है कि घट रही है। अगर लंबाई बढ़ेगी तो पेंडुलम की गति घटेगी, और लंबाई जब घटेगी तो पेंडुलम की घड़ी की गति बढ़ जाएगी। तो अब यहाँ पर ठंडी में क्या होगा, यहाँ शीतकाल पूछ रहा है तो ठंडी में लंबाई घट जाएगी, जब लंबाई घट जाएगी तो पेंडुलम घड़ी की गति बढ़ जाएगी। तो इसका उत्तर हो जाएगा बी। प्रथम भारतीय संप्रेषण सैटेलाइट, प्रथम भारतीय संप्रेषण सैटेलाइट, कम्युनिकेशन जो सैटेलाइट था, एप्पल उसका नाम था, उसका प्रक्षेपण कब किया? यहाँ पे देखिए प्रथम भारतीय संचार सैटेलाइट जो था, उप संचार उपग्रह एप्पल था, और उसका प्रक्षेपण कहाँ से किया गया था? तो कोरू से, ठीक है, कोरू से इसका प्रक्षेपण किया गया था। फ्रेंच गुयाना में कोरू प्रक्षेपण केंद्र है। 19 जून 1981 को यहाँ से प्रक्षेपित किया गया था। पहला भारतीय संचार उपग्रह था, संप्रेषण सैटेलाइट था। और कल हमने क्या पढ़ा था कि 19 मई 1975 को कौन सा भेजा गया था? आर्यभट्ट। वो भारत का पहला सैटेलाइट था, पहला उपग्रह था, पहला अंतरिक्ष अभियान था। ठीक, इसका उत्तर हो जाएगा ए कोरू। सॉरी 19 अप्रैल था दोस्तों, 19 अप्रैल 1975 को आर्यभट्ट को भेजा गया था। मैंने मई गलती से बोल बोल दिया। अगला प्रश्न है, बहुत बढ़िया प्रश्न है, नाभिकीय संलयन रिएक्टरों के विषय में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। देखिए दो प्रकार की नाभिकीय अभिक्रिया होती है, नाभिकीय संलयन और नाभिकीय विखंडन। नाभिकीय संलयन जो अभिक्रिया है, जैसे कि हाइड्रोजन बम है, या फिर सूर्य का से जो सूर्य और तारे हैं, ये सभी हाइड्रोजन के संलयन से उत्पन्न होते हैं। दो नाभिकों के जुड़ने से, संलयन मतलब जुड़ना, दो नाभिक जब जुड़ करके एक भारी नाभिक बनाते हैं, दो हल्के नाभिक जुड़ करके और स्थायी नाभिक का निर्माण करते हैं, तो उसको क्या कहेंगे? नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया कहेंगे। वही नाभिकीय विखंडन में क्या होगा कि एक नाभिक जब विघटित होगा दो हल्के नाभिकों में, तो उसको क्या कहेंगे? नाभिकीय विखंडन की प्रक्रिया कहेंगे। नाभिकीय विखंडन में नाभिकीय संलयन की अपेक्षा कम ऊर्जा उत्पन्न होती है, अर्थात परमाणु बम जो होता है वो हाइड्रोजन बम से कमजोर होता है। हाइड्रोजन बम इसलिए खतरनाक होता है क्योंकि हाइड्रोजन बम के कारण अर्थात संलयन अभिक्रिया के लिए पहले विखंडन अभिक्रिया होना आवश्यक है, क्योंकि इसके लिए बहुत ज़्यादा ऊर्जा चाहिए ये अभिक्रिया होने के लिए बहुत ज़्यादा मात्रा में, और वो ऊर्जा परमाणु विखंडन, नाभिकीय विखंडन के द्वारा ही उत्पन्न की जा सकती है। इसीलिए हाइड्रोजन बम, बम बनाने के लिए या नाभिकीय संलयन कराने के लिए सबसे पहले नाभिकीय विखंडन कराना पड़ेगा, तभी ऊर्जा उत्पन्न होगी उस मात्रा में कि नाभिकीय संलयन हो सके। तो ये जो है इसका जो अब देख लेते हैं कि कौन-कौन से कथन हैं। वे भारी नाभिकों के विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करते हैं, गलत है, ये संलयन पर, ठीक है, हल्के नाभिकों के संलयन पर आधारित हैं। दूसरा है साधारणतया इनकी टोकमाक डिजाइन होती है, एक डिजाइन है जिसका नाम टोकमाक है। इसके बारे में जब विस्तार से पढ़ेंगे परमाणु बम के बारे में, बम के बारे में, तब वहां पर देखेंगे डिजाइनों के बारे में। ये लेकिन जो नाभिकीय संलयन रिएक्टर हैं टोकमाक डिजाइन पर ये आधारित होते हैं। वे बहुत अधिक तापक्रम पर कार्य नहीं करते, ये भी गलत है। तो पहला और तीसरा गलत है, दूसरा सही है। पूछ रहा है सही कथन कौन सा है, तो केवल दो, बीस का उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न है निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा युग्म सुमेलित ही नहीं है? तो लैक्टोमीटर ये दूध का घनत्व बिल्कुल सही है। हाइग्रोमीटर हवा में आर्द्रता, ये भी बिल्कुल सही है। एमीटर जो है ये विद्युत चुंबकीय तरंगों की आवृत्ति गलत है, ये विद्युत धारा का मापक है एमीटर। विद्युत चुंबकीय तरंगों का जो मात्रक है वो है ओंडोमीटर। कौन? ओंडोमीटर। और स्प्रिंग तुला का मात्रक, स्प्रिंग तुला जो है भार का मापन करता है, ये बिल्कुल सही है। तो ये एमीटर वाला ही सी ऑप्शन गलत है, आपका उत्तर यही होगा। क्लोनिक संबंधित है, जो क्लोन बनाया जाता है वो किससे संबंधित है? तो नए जीवधारियों के विकास से बिल्कुल गलत, फसल उत्पादन से, कलम लगाने से, जैविक प्रतिरूपण से संबंधित है, डी इसका उत्तर है। क्लोन का विकास एकल जनक कोशिका से किया जाता है, जो अपने जनक का जहां से वो उत्पन्न किया जाता है पूर्ण रूप से समरूप होता है।
जबकि अगर नए जीवधारियों की विकास की बात करें तो यह अपने माता पिता अर्थात जो जनक है दोनों के मिश्रित गुणों का प्रतिनिधित्व करता है। तो क्लोनिंग जैविक प्रतिरूपण संबंधित है। क्लोनिंग की कल्पना जो आई थी सबसे पहले कि किसी विशिष्ट प्रजाति जो विलुप्त होने के कगार पे हो उसको बचाया जा सके, इस माध्यम से ये विचार मन में आया था, तब क्लोनिंग की शुरुआत हुई थी, इस पर जो रिसर्च शुरू हुए थे। लेकिन इसका दुरुपयोग न है, इस कारण से इसको प्रतिबंधित कर दिया गया है एक प्रकार से। ठीक, कुछ ही विशिष्ट क्षेत्रों में जैसे कि पशु आदि में इसका प्रयोग, इसके प्रयोग की अनुमति है, लेकिन वो भी सीमित, उसके लिए भी अनुमति बकायदा लेनी पड़ती है। तो जैविक प्रतिरूपण से संबंधित है। सेविंग करने के लिए या दाढ़ी बनाने के लिए किस तरह के दर्पण का प्रयोग किया जाता है? कई बार प्रश्न आया है। अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है इसके लिए। ठीक है, जिस गोली जो अवतल दर्पण होता है क्या है, जिसका जो तल जो है, जो परावर्तक तल है, अर्थात प्रकाश जिस पे पड़ता है तल पे, वो धंसा हुआ रहता है ये, ठीक है ना, इसको क्या कहेंगे, अवतल कहेंगे या अपसारी दर्पण कहते हैं। और जो उठा हुआ भाग रहता है इसको क्या कहेंगे, उत्तल कहेंगे। ठीक, अवतल उत्तल, इन दोनों में अंतर आप जानते ही होंगे, अभी तक तो ये बहुत छोटी क्लास की चीजें हैं। इसका प्रयोग, जो अवतल दर्पण का प्रयोग होता है वो सेविंग करने, आंख, नाक और कान के जो डॉक्टर प्रयोग करते हैं, जैसे डॉक्टर आप कभी दांत दिखाने जाइए तो वहां पर जो दर्पण प्रयोग होता है वो यही होता है, अवतल दर्पण होता है। और सोलर कुकर जो है उसमें भी अवतल दर्पण का ही प्रयोग किया जाता है। बी इसका उत्तर है। थायराइड हार्मोन के कार्य हैं, जो थायराइड से निकलता है ग्रंथ से थायराइड हार्मोन, उसके कार्य क्या है? मेटाबॉलिज्म नियंत्रक सही है, जल संतुलन का नियंत्रण ये भी सही है, शरीर की सामान्य वृद्धि विशेषतः हड्डी, बाल इत्यादि के विकास के लिए अनिवार्य, सभी ही सही है। डी इसका उत्तर होगा। ये जो है, अगर ये इस हार्मोन की कमी हो जाए दोस्तों तो बच्चों में जड़ मानवता, जड़ वामनता सॉरी, मिक्सीडीमा ज, जो जवानी में होता है मिक्सीडीमा रोग, घेंघा रोग जो होता है ग्वाइटर, और हाइपोथायराइज्म, ये सभी जो है ये थायराइड हार्मोन की कमी से होते हैं। अगर थायराइड हार्मोन की अधिकता हो जाए तो भी रोग हो जाता है, जैसे टॉक्सिक ग्वाइटर, एक्सोप्थैल्मिक ग्वाइटर, ये सभी जो हैं ये हार्मोन की अधिकता से होने वाले रोग हैं। जबकि घेंघा रोग जो होता है वो थायराइड हार्मोन की कमी से होता है। कई बार यह प्रश्न पूछा जा चुका है।
तो दोस्तों इस बात का आपको ध्यान रखना है कि प्रश्न पूछा क्या गया है। सिर्फ ग्वाइटर पूछेगा, घेंघा पूछेगा तो थायराइड हार्मोन की कमी से, लेकिन अगर टॉक्सिक ग्वाइटर या एक्सोप्थैल्मिक ग्वाइटर पूछेगा तो थायराइड हार्मोन की अधिकता से होने वाला रोग है। ओके, तो चाहे तो आप इस चीज़ को नोट भी कर सकते हैं। उपर्युक्त सभी इसका उत्तर होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं। सूची फर्स्ट को सूची सेकंड के साथ सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट का प्रयोग सही करके सही उत्तर चुनिए। अवाक्स दोस्तों airborne warning and control system जिसका पूरा नाम है, ये इजरायली विकसित फाल्कन वायुसेना में लगाने वाला एक इंस्ट्रूमेंट है। ठीक है, ये क्या करता है कि जब कार्रवाई कोई वायुयान करता है किसी देश में तो उस देश की क्या प्रतिक्रिया होती है उसके बारे में ये खबर देता है, सूचना देता है, एक प्रकार से चेतावनी देता है। तो भारत ने जो मिराज मिसाइल, मिराज, मिराज जो वायुयान है, लड़ाकू विमान है, उनके द्वारा जो पाकिस्तान में कार्रवाई की थी बालाकोट में, उसमें ये अवाक्स प्रणाली लगी हुई थी। ये प्रश्न पूछा जा सकता है। तो अवाक्स जो है इजराइल विकसित फाल्कन वायुसेना संबंधित है, तो ए का फोर होगा। अरिहंत परमाणु पनडुब्बी है भारत की, दो होगा बी का, ठीक है, चार दो। और नाग है प्रति एंटी टैंक प्रक्षेपास्त्र है तो वन होगा। और एटलस सेंटोर क्या है, ये अमेरिकी निम्न तापीय रॉकेट है, थ्री होगा। तो चार दो एक तीन इसका उत्तर हो जाएगा। तो चार दो एक तीन, अच्छा इनमें कोई भी सही नहीं है, इसको सही कर लीजिए, चार दो एक तीन, ठीक है, इसका उत्तर हो जाएगा चार दो एक तीन, सी उत्तर होगा इसका। अच्छा, रोडेंटिसाइड बहुत फेमस भी है, ये एक प्रकार का कीट नियंत्रक रसायन है, इसका प्रयोग किस जानवर के नियंत्रण हेतु किया जाता है? तो रोडेंटिसाइड दोस्तों एक विशिष्ट प्रकार का रसायन है कीट कीटों पर नियंत्रण रखने के लिए और चूहों को मारने के लिए। आजकल इसका प्रयोग और ज़्यादा बढ़ गया है रोडेंटिसाइड का, जिस पर इस पर रिपोर्ट भी एक आई थी कि पर्यावरण को इससे क्या नुकसान हो सकता है। तो चूहों को मारने के लिए इस दवा का प्रयोग किया जा रहा है, ए इसका उत्तर है। अगला है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से मिलाना है कि कौन क्या है। तो फ्रेयान दोस्तों जो कि आपके रेफ्रिजरेटर में यूज होती है, प्रशीतक है, एक प्रकार की प्रशीतक गैस है। सल्फर डाइऑक्साइड अम्ल वर्षा का कारण होती है, नाइट्रिक ऑक्साइड या सल्फर डाइऑक्साइड दोनों। टेट्रा एथिल लेड ये एंटी नॉक एजेंट होता है, ठीक है, टेट्रा एथिल लेड तो एंटी नॉक एजेंट है, नॉकिंग को कम करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, पेट्रोल आदि में मिलाया जाता है। मोनोपोटेशियम टार्टरेट ये बेकरी में इसका प्रयोग होता है। तो ए बी सी डी का वन टू थ्री फोर हो जाएगा, उत्तर बी हो जाएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा पौधा कीटभक्षी पौधे के रूप में जाना जाता है? तो घटपर्णी है। ये कीटभक्षी अपना जो नाइट्रोजन की कमी को दूर करने के लिए ऐसा करता है। घटपर्णी मांसाहारी कीटभक्षी पौधा है जो कि अल्प खनिज और अम्लीय मृदा में उगता है, जहां पर नाइट्रोजन की कमी होती है। नाइट्रोजन की कमी को पूरा करने के लिए क्या करता है? कीटों को ये अपना आहार बनाता है। वहीं पलाश को जंगल की आग कहा जाता है, याद रखिएगा, पलाश को जंगल की आग कहा जाता है। कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि पलाश किस प्रदेश का रा-, राज्य पुष्प है, ठीक है, ये आप बताइएगा, पलाश का फूल किस प्रदेश का राष्ट्रीय पुष्प है। ये प्रश्न पूछा गया यूपी ट्रिपल एस सी में आपके, यदि किसी उभयलिंगी पुष्प में जायांग और पुमांग अलग-अलग समय पर परिपक्व हों तो इस अवस्था को क्या कहते हैं? जब किसी उभयलिंगी पुष्प में जायांग और पुमंग अलग-अलग समय पर परिपक्व होते हैं तो इस अवस्था को डिकोगेमी कहते हैं, ठीक है। डिकोगेमी अवस्था में उभयलिंगी पुष्प में जायांग और पुमंग अलग-अलग समय पर परिपक्व होते हैं। जबकि जो हर्कोगेमी अवस्था होती है इसमें क्या होता है कि पुरुष और मादा का स्थानिक अलगाव होता है। इसमें, इसमें पुरुष और मादा जो, अ, अंग हैं वो अब इस अवस्था में अलग-अलग हो जाते हैं, ठीक है, हर्कोगेमी में। ये दोनों ही पूछे गए इसलिए हमने दोनों का बता दिया यहाँ पे। और अगर आपने लर्निंग ऐप अभी तक डाउनलोड न किया हो, Unacademy Learning App, तो इसको डाउनलोड इंस्टॉल कर लें। यहाँ पर कोई भी विषय, किसी भी एजुकेटर को आप सर्च करेंगे, कोई टॉपिक सर्च करेंगे, आपको मिल जाएगा, आप आराम से पढ़ाई कर सकते हैं। या फिर चाहें तो Subscription लेकर के पढ़ाई कर सकते हैं। Subscription आपको एक मंथ से लेकर के दो साल तक के उपलब्ध हैं, अर्थात एक साल एक महीने से लेकर आप दो साल तक का एडमिशन ले सकते हैं। प्रशुल्क कुछ उसमें लगेगा, जो भी Subscription चार्जेस हैं देकर पढ़ सकते हैं। हमारा रेफरल कोड अगर आप यूज़ करते हैं, रेफरल कोड है UD10 मेरा, ये यूज़ करते हैं तो किसी भी कोर्स में आपको छूट मिल जाएगी, ठीक है। तो इसको अवश्य अगर आपको ज्वाइन करना है तो UD10 referral code अवश्य यूज़ करिएगा, ठीक है ना। तो बारह महीने का कोर्स में जैसे सात हज़ार रुपये आपका लग रहा है, तो चौबीस महीने कोर्स में उसी कोर्स में इक्यानवे सौ रुपये लगेंगे। तो आपका दो वर्ष का जो फ़ी रहेगी वो कम पड़ रही है, तो आप चाहें तो दो साल के लिए Subscription ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं आराम से, तब तक आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो UD10 आप याद रखिएगा रेफरल कोड। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।